के मेरे किचन में आप सबका बहुत स्वागते आज हम बनाएंगे एक और हेल्दी और टेस्टी रेसिपी खिचडी बनाएंगे हम पालक वाले खिचडी बनाएंगे वह बहुत ही असान तरीके से बनाएंगे तो चले स्टार्ट करते हैं और अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन भी दबा देना ताकि आने वाले रेसिपी का नोटिफिकिशन आपको मिल सके तो मैंने यहां पे एक कप दाल लिया है और आधा कप हरी मूंग लिये चिलके वाली और इसे मैं अच्छे सदो के साफ कर लिया है अब एक प्रेसर कुकर लेंगे इसमें चावल डाल लेते हैं और दाल को भी मैंने अच्छे सदो के साफ कर लिया है आप हरी मूंग की दाल नहीं लेना चाते तो आप य तो मैंने यहां पे दो कप पानी लिया है, आप किसी भी कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं, अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, अब इसमें नमक डालेंगे, एक छोटी चमच नमक, और आधी छोटी चमच हल्दी, इन सब को मिक्स करेंगे, और इसे दो सुटी आने तक हम पका इसे मैं पका लेते हैं, इसे मैंने दो सुटी लगाने के लिए रख दिया है, तब तक पेष्ट बना के त्यार कर लेते हैं, मैंने यहां पेड़ों दो हरी मिर्च, लिया है, और एक बंच पालख को मैंने अच्छों सब्सक्ने गश्यक, निजिए बना लेते हैं लोगा आ है और पाला को पेश्ट रमास निखा रेता है और नीखा दाल और चावल ने रखाने के लिए यह भी पग गिए है् और पानी देखीए मैंने ज़ादा नहीं डाला था मैंने दो ही कब डाला था तो ये खिचुरी तो तैयार होगी है ।行 भी खालगा लगाड़ा देते हैं इसमें डालते हैं और हम गुल्डन ब्राउन हो तक इसे सेक लेते हैं मैंनि हम एककम मिडियम सइज की प्याज को बारी कट करें कमें यह लेसर आरी की लेसर लाज़गा हैक और दीखे प्याज पालर करके हो साइज मासाले है मर्ची पाऊडर आथी छोटी चममच्छा जीरा पाऊडर आधी छोटी चममच्छ धनिया पाऊडर is case in the始m siinä चोथाई मुझरба फैले भीडाला है तो इसलिए अंः थैकन सइल तर नाले कि यह रखुट रचेंट बोणक है तो देखिए मसाले भून गया है अब शुटिंशे देख बोड़ा जैए है और मिर्ची पहले भी हरी मिर्ची लेशन दीजिए मिर्ची पाउडर कम लिया है तो आपको तीका पसंद दो थोड़ा एक्ष्टा ले सकते हैं इन सब को मिक्स कर जब तक तेल ना छोड़ दे तो देखिए मैंने अच्छे से पका लिया है पाला का कलर भी चेंज हो गया है इन सब को मेक्स कर लेते हैं और खुसुबी बहुत अच्छी आ रही है पाला हमारा हुन चुका है अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वादानुसर हमने पहले भी नमक डाला था खिचड़ी में तो हम थोड़ा कमी डालेंगे अब इसमें डाल देंगे जो हमने खिचड़ी बना के रखा था इसे विदालकर अच्छी तरी के से Separate अच्छी तरी के से continuity गःए इस एच्छी तरीके से मिक्स करें है कि तो खीचुडी है इसके उपर थोड़ा सब सा धनिया ढालते है और इधिक तैयार है कि और इसके उपर में थोड़ा सा तड़का लगाउंगी घी और लाल मिर्ची का आप इसे किस तरीके से खाना चाहेंगे दाई के साथ गी तो यह लिजी हमारे किच्डी तैयार है मैंने इसे प्याज और पापड के साथ शर्प किया है आप किस तरीके से इसे खाना चाहेंगे आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अपने फैमिली फिरेंड के साथ सेर जरूर करें आप लोग वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते तो प्लीज मुझे स प्लीज आप मुझे सपोर्ट करें और फैमिली फिरेंड के साथ वीडियो सेर भी करें आप मुझे कमेंट करके बताएं मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है मैं मिलती हूं नहीं रेसिपी साथ तब तक लिए बाइबाय थैंक्यू फॉर वाचिंग